वेलकम टू प्रियान से स्टडी पॉइंट हैलो दोस्तो सामान ग्यान के इस वीडियो में आपका स्वागत है इस वीडियो में हम उन प्रश्णों की चर्चा करने वाले हैं जो सभी प्रतियोगी पर इछाओं के लिए महत्पोन प्रश्ण होते हैं तो चलिए दोस्तों सम्विधान की प्रश्णावना में कोई उल्लेख नहीं है तो किसका उल्लेख नहीं है ऑप्शन है हमारा ए नियाय का ऑप्शन भी भ्रातत्व का ऑप्शन सी है प्रतिष्ठा की समानता का एवम ऑप्शन डी है वयस्क मताधिकार का तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी वय भारत में एकल नागरिकता की अवधारना अपनाई गई है। हमारा अगला प्रशन है दोस्तो भारत का सम्विधान राजय मंडल, ओप्सन B, राजय संग, ओप्सन C है, महाशंग, तो पर युक्त में से कोई भी नहीं। तो इसका सही उत्तर है option B राज्य संग भारत का सम्विधान भारत को कैसे वरणित करता है तो भारत का सम्विधान जो है भारत को राज्य संग के रूप में वरणित करता है हमारा अगला प्रशन है दोस्तों भारत का सम्विधान देश को इस रूप में वरनित करता है तो यह वरनित करता है ऑप्षन है अमारा A राजियों का संग, ऑप्षन B महा संग, ऑप्षन C एक आत्मक राजी, ऑप्षन D राजियं मंडल तो इसका सहे उत्तर है राजियों का संग भारत का संग देश को किस रूप में वरनित करता है तो राजियों का संग यानि राजियों के रूप में भारत का जो संविधान है ये इस देश को वरनित करता है हमारा अगला प्रश्ण है दोस्तो भारतिय सम्विधान ने सुद्रध केंदर के साथ संगीय प्रोणाली कहां से लिए है उप्शन है हमारा A संयुक्त रजी अमेरिका उप्शन B कानाडा उप्शन C युनाइटेड किंगडम एवं उप्शन D फ्रांस तो इसका सही उतर है दोस्तो ओप्शन B कानाडा भारतिय सम्विधान ने सुद्रध केंदर के साथ संगीय प्रोणाली जो है इसको कानाडा से लिया है आप्शन नमबर हमारा V सही है हमारा अगला प्रिश्ण है दोस्तों भारत का सम्विधान अपना प्राधिकार किसे से प्राप्त करता है आप्शन है हमारा A भारती सुतंतरताधनियम 1947 आप्शन B समाज के सभी वर्ग के लोगों के द्वारा प्रतिनीधित सम्विधान सभा ओप्शन C भारत की जनतायाम ओप्शन D राष्टपती और सर्वोच नियायालाई तो इसका सही उतर है ओप्शन C भारत की जनता भारत का सम्विधान अपना प्राधिकार किसे प्राप्त करती है काफी महत्पून प्रश्ण है, सभी एक जामों में पूछे जाते हैं हमारा अगला प्रश्ण है, भारतिय सम्विधान में नियाजक समीचा का प्राधान किस देश से लिया गया है? भारतिय सम्विधान में नियाजक समीचा का प्राधान किस देश से लिया गया है? उप्शन है हमारा A, Ireland, उप्शन B, USA यानि United States, America, उप्शन C, Australia, उप्शन D, Canada तो इसका सही उत्तर है दोस्तों, उप्शन B, USA, United States, America भारतिय सम्विधान में नियाजक समीचा का प्राधान जो है, ये USA से लिया गया है? हमारा अगला प्रशन है, दोस्तों, सम्विधान कि उद्देशिका में समाजवादी और पंथ निरपेच सब्द किसके द्वारा जोड़े गये? उप्शन है हमारा A, 16, संसोधन, उप्शन B, 7, संसोधन, उप्शन C, 42, संसोधन, उप्शन D, 44, संसोधन, तो इसका सही उतर है दोस्तों, उप्शन C, 42, संसोधन, भारति तम्विधान की उद्देशिका में समाजवादी और पंथ निरपेच सब्द किसके द्वारा जबे गए हैं, हमारा अगला प्रिशन है, दोस्तों, सर्व सत्ता संपन संसत की अवधारना किस देश की देन है, तो उप्शन है हमारा A, इंग्लेंड सर्वसत्ता संपन संसत की अवधारन जो है ये इंग्लेंड के समित